दोस्तों ये हैं इंडोनेसिया की minister of finance और former director of world bank जिनका नाम है स्री मुल्यानी इंदरावती पर दोस्तों ये कोई हिंदु नहीं है ये एक मुस्लिम महिला है ऐसे ही इंडोनेसिया के former commander of the arm forces जिनका नाम है general ghatot kach ये भी एक इंडोनेसियन मुस्लिम है पर दोस्तों इनका भी ह इस देश के मुसल्मानों के खून में आज भी हिंदू संस्कृती जीवित है। ये बात कही थी इंडोनेसिया के फॉर्मर प्रेजिडेंट सुकर्णो ने। इंडोनेसिया के मुसल्मानों की सभ्यता और संस्क्रीती दुनिया के दूसरे मुसल्मानों से बिलकुल अलग है इस देश के मुसल्मान, कुरान के साथ साथ, रमायन और भगवत गीता भी पढ़ते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी मत भूलना दूसली देखते हैं, इंडोनेसिया वाजे हिंदू कंट्री दूस्तों कि आपको पता है कि इंडोनेसिया आज से लगबग 700 साल पहले एक हिंदू देश था जहांपर हिंदू और भोध धर्मों के लोग ही रहते थे इंडोनेसियन गवर्मेंट ये खुद मानती है कि उनके पुरवज हिंदू थे क्योंकि दोस्तों वहाँ पर 1000 से 2000 साल पुराने हिंदू टेंपल मुझूद है इसलिए वहाँ के मुस्लिम लोग ये साफ साफ कहते हैं कि इसलाम हमारा मजभब है और हिंदू इजम हमारी हिस्ट्री है अगर दोस्तों आपको कभी इंडोनेसिया जाने का मौका मिले तो वहां के मुसलमानों के कल्चर में आपको साफ साफ हिंदू कल्चर देखने को मिलेगा और इस बात का सबसे बड़ा पुकता सबूत ये है कि वहां की गवर्मेंट ने अपनी करंसी पर भगवान गिनेश की तस्वीर को प्रिंट किया हुआ है अगर आप इसके पीछे का कार्ण खोजोगे तो वो भी आपको विकीपीडिया पर साफ साफ मिल जाएगा पर दोस्तो नौवी सदी से तेरवी सदी तक अरब के सुल्तानों, सूफी मर्चैंट्स और इसलाम के परचारकों ने यहां के हिंदू और भोध धर्मों के लोगों का जबरदस्ती धर्म प्रिवर्तन करवाया था जिससे इंडोनेशिया में इसलाम तेजी से फैला था दोस्तो इंडोनेशिया के सुमार्ता, जावा और बाली दवीपो पर हिंदू की जनसिंख्या सबसे ज़्यादा है, वहां के हिंदू और मुसल्मान लोग बहुत ज़्यादा प्यार से और मिल जूलकर रहते हैं इंडोनेशियान गवर्मेंट हिंदूइजम को एक्टिवील स्पोर्ट करती है, जब वहां पर हिंदू तिवहार होता है तो गवर्मेंट उस दिन नाशनल हॉल्ई डे करती है, एंसियान लोग पर हिंदू और महा भारत और रमायन को वहां के स्कूलों में पड़ाया जाता बच्चों के बीच संस्कृत सीखने और बोलने के competition रखे जाते हैं, वहां के public places पर proudly हिंदू भगवानों की statues दिखाई जाती हैं, जैसे महाभारत की स्री कृष्णा और अर्जुन की statue जकार्ता में मौझूद है, और इंडोनेशिया के Asian Games Stadium के बहार अर्जुन की सांदार और ब public places पर देखने को मिलेगी, दोस्तों जितना हम महाभारत और रमायन के बारे में जानते हैं, उससे कई गुना जादा इंडोनेशिया के मुसल्मान और हिंदू इनके बारे में जानते हैं, और इनके सलोकों में बताए गई बातों को अपने जीवन में अपलाई करते हैं, क्य इसे वे अपने जीवन में आने वाली हर एक प्रेशानी का हल्क होज सके, और आपको साइध ही पता होगा कि इंडोनेशिया में होने वाली रामलीला पूरी दुनिया में परशिद है, जब परधान मंत्री स्री नरेंदर मोधी इंडोनेशिया के दोरे पर गई थे, तो वे खुद वहां की रामलीला को देखकर हैरान रह गई थे, नमबर तीन, इंडोनेशिया गिफ्टीड माता सरश्वती स्टैचू टू यूएस से, दोस्तों ये जानकर आपको बहुत ही प्राउड फिल होगा कि अमरीका के वासिंगडन डिसी में मौजूद माता सरश्वती दे इंडोनेशिया ने अमेरिका के साथ अपने संबंदों को और ज़्यादा मजबूत करने के लिए गिफ्ट की थी, दोस्तों हमारे लिए बहुती गरव की बात है कि एक सबसी ज़्यादा मुसलिम अबादी वाले देश अपनी हिंदू संस्कृती पर इतना ज़्यादा नाज रखते हैं जैसे इंडोनेशिया की मिनिस्टर ओफ फाइनेंस मुसलिम महिला का नाम स्री मुल्यानी इंद्रावती है और इंडोनेशिया के फॉर्मर कमांडर ओफ दा आरम फोर्सीज का नाम गटोतकच है जो की एक मुसल्मान है इंडोनेशिया में मुसल्मानों के पर दोस्तो सबसे प्राउड फिल तब होता है कि इंडोनेशियन गवर्मेंट ने भी अपने बहुत सारे डिपार्टमेंट्स के हिंदू नाम रखे हुए हैं जैसे कि इंडोनेशिया की एरलाइन्स का नाम गरूड़ा एरलाइन्स है हिंदू धरम में गरूड भगवान विशनु का वहान है ऐसे ही इंडोनेशिया की नैशनल लाइबरेरी का नाम पर पुस्तकान गनेशा है यानि नैशनल लाइबरेरी गनेशा और इंडोनेशिया की कर पर सिगनेचर करने वाले गवर्नर को कुबेर नर कहा जाता है जो कि हिंदों के भगवानों से सम्मधित है नमबर पांच कनवर्जन फ्रोम अदर रिलीजियन्स टू हिंदुईजम इस अलोड एंड स्पोर्टिट बाइदा गवर्मेंट दोस्तों कि आपको पता है कि इंडोनेशिया में जब कोई दूसरे धरम से हिंदुईजम में आता है तो उसको इंडोनेशियन गवर्मेंट से फुल स्पोर्ट मिलती है मेरी पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि इंडोनेशिया के पूरो राश्ट्रपती की बेटी सुकमावतिस कोड़नो पुत्री ने इसलाम को छोड़ कर हिंदुधरम को अपनाया था इसमें उनको इंडोनेशियन गवर्मेंट और उनके घरवालों ने फुल स्पोर्ट किया था ऐसे ही इंडोनेशिया के लोग हिंदु धरम को अपनाते रहते हैं वैसे भी दोस्तो उनके कल्चर में ही हिंदुईजम मौजूद है तो दोस्तो आज किस वीडियो में इतना ही अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और ऐसी ही यूनिक इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लेना तो थेंक्स फर वाचिंग